ये भी कहा था।
रामविलास पासवान जी का जो व्यक्तित्व रहा था, जो राजनीति में उनकी परख रही थी, जो उनका कद था, आज उनका जाना बहुत बहुत खल रहा है।
मैं श्वेता जी इतना ही कहूंगा कि रामविलास जी एक अति साधारण परिवार से निकल करके, मेरी पहली मुलाकात बिहार में मुजफ्फरपुर के सांसद थे दिग्विजय बाबू, उनके घर पे इनसे हुआ था। ये मैं कहता हूँ 69 की बात है। और रामविलास जी से फिर राजनीतिक गतिविधि इतने सरल स्वभाव के कि मैं नहीं समझता कि कोई व्यक्ति इनके सानिध्य में गया हो वो इनसे प्रभावित ना हुआ हो। केवल दलित की राजनीति में नहीं, हमसे कभी कभी मजाक भी करते थे कि गिरिराज जी बोलते हैं गिरिराज बाबू ऊपर से भीतर से नहीं बोलते। आज रामविलास जी का जाना, राजनीति निधन होना केवल लोक जनशक्ति पार्टी के लिए दुखद समाचार नहीं है, एनडीए के लिए भी दुखद है, पूरे बिहार के लिए और देश के लिए दुखद है। और मैं तो यही कहूंगा कि रामविलास जी के आइडियोलॉजिकल मेरे डिफरेंसेस थे एनडीए में आने के पहले, लेकिन जब मैं इनके करीब से देखा इनको, तो मैं तो यही कह सकता हूं कि जिसके साथ वो मिले, एक भाई की तरह मिले, एक पिता की तरह मिले। आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस रहते हुए भी हंसते हुए बड़े सहज तरीके से बातों को वो रखने का काम करते थे। और मैं बहुत ही पीड़ित हूँ, बहुत ही दुखित हूँ कि बिहार की राजनीति नहीं बल्कि देश की राजनीति से एक सामाजिक न्याय का बहुत बड़ा धरोहर, बहुत बड़ा हिस्सा आज हमारे बीच नहीं रहा।
नहीं गिरिराज जी, बड़ी बात आपने कही है कि सिर्फ ऐसा नहीं है कि दलित राजनीति से उनका नाम जुड़ा रहा। बहुत सारे नेता ऐसे होते हैं जो किसी एक जात के साथ आइडेंटिफाई हो जाते हैं, लेकिन रामविलास पासवान जी ने तो लगभग, हालांकि लालू जी ने इस पर कई बार दफा मजाक भी किया, कटाक्ष भी किया उन पर, लेकिन उनके रिश्ते किसी से इन चीजों से बिगड़ते नहीं थे। हम उस दौर को भी याद करते हैं जब एक छात्र नेता के तौर पर वो इमरजेंसी के दौरान जेल में रहे थे लंबे समय तक। तो हम उस दौर को भी याद करते हैं कि जब चुनाव मैदान में उतरे तो सीधा वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया वहां जाकर।
बिल्कुल, पूरे देश में सबसे अधिक मतों से जीत करके श्वेता जी ये जाने वाले सांसद बने थे। और उसके बाद से कभी पीछे मुड़ के नहीं देखा राजनीति में, और ये जितना आगे बढ़ते गए उतना इनका हृदय, इनका स्वभाव, इनका विचार विशाल होते गया। और ये मैं तो देखा कि चौधरी साहब के साथ इन्होंने किसके साथ नहीं काम किया, 5-6-6 प्रधानमंत्री के साथ काम किया। इनके विषय में जिनको जो टिप्पणी करना होता था समय समय पर अपने ढंग से करते थे। किसी ने मौसम वैज्ञानिक नहीं, वो समाज की नब्ज को पकड़ते थे और समाज जो चाहता था वही रामविलास जी निर्णय लेते थे। समाज को पहचानने की ताकत थी, यही तो राजनेता की खूबी होती है, जो रामविलास जी में खूबी था।